हेलो दोस्तों, तो हम जो रेलवे के जीके जीएस की जो सीरीज़ कर रहे थे, जिसमें हम रेलवे के जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हुए हैं उन सब में हम उन सभी के जो जीके जीएस के क्वेश्चंस आते हैं तो उनको याद कर रहे थे, उन्हें रीड कर रहे थे, ताकि जो आगामी पेपर जो आने वाले टाइम में जो रेलवे के पेपर होंगे उनमें, क्योंकि जीके जीएस हमेशा रिपीट करती है, वो कभी चेंज नहीं होती है, सिर्फ जनरल अवेयरनेस चेंज होती है, बाकी स्टैटिक वैसी की वैसी रहती है। तो लास्ट क्लास में हम कई सारे कर चुके हैं, जैसे हम कांस्टेबल पर सारे वीडियोस डाल चुके हैं, कांस्टेबल के 2019 के पेपर्स जो जी, उनके जिन उन पर जीके जीएस की, और इस तरह से हम आरपीएफ एसआई की भी डाल चुके हैं, ग्रुप डी की भी डाल चुके हैं, ठीक है। तो आइए आज हम एएलपी यानी असिस्टेंट Locopilot के जीके जीएस के सवाल कर रहे हैं जो 2018 में पेपर हुए थे, ठीक है, क्योंकि हमारे लिए सबसे रिसेंट वही है, क्योंकि लास्ट टाइम वही हुए थे। तो आइए हम एएलपी यानी असिस्टेंट Locopilot के 9 अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं, ठीक है। सबसे पहला सवाल क्या है, सर्च लाइट का परावर्तक कौन सा दर्पण होता है? तो सर्च लाइट का परावर्तक दर्पण अवतल दर्पण होता है। इसके बाद है, पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर क्लोरीन गैस निकलती है। इसके बाद है, किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रतिक्रिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है? तो इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रक्रिया यानी इलेक्ट्रोलाइसिस रिएक्शन द्वारा प्रतिक्रिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है। उसके बाद है, किस धातु को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है? तो सोडियम एक ऐसा मेटल होता है, धातु होती है, जिसे कि आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। उसके बाद है कुकुरमुत्ता जो होता है, कुकुरमुत्ता एक तरह का क्या है? तो कुकुरमुत्ता एक तरह का सेप्रोफ्रेट, सेप्रोट्रॉफ है, सेप्रोट्रॉफ, सेप्रोट्रॉफ मतलब फंगस है एक तरह की वो, ठीक है। उसके बाद है, किसको किसको द्रव्यमान एवं और वेग गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो संवेग, संवेग होता है जिसको द्रव्यमान और वेग के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है। उसके बाद है एन एच फोर ब्रैकेट में whole twice S O four के एक एटम, एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो एन एच फोर ब्रैकेट में whole twice S O four, इसके जो एटम होते हैं, इसके एक एटम में जो है वो पंद्रह परमाणु होते हैं। इसके बाद है ऑक्टेक्स वर्गीकरण के न्यूलैंड्स लॉ में अंतिम तत्व कौन सा था? तो ऑक्टेव, ऑक्टेव वर्गीकरण के न्यूलैंड लॉ में अंतिम तत्व जो एलिमेंट था वो था थोरियम। उसके बाद है प्रतिरोध की एसआई यूनिट यानी इकाई क्या होती है? तो प्रतिरोध की एसआई यूनिट यानी इकाई ओम होती है। यदि आप एक दर्पण में देखते हैं और पाते हैं कि छवि आपसे छोटा है तो दर्पण कौन सा है? तो इसमें क्या होता है कि जब भी हम उत्तल दर्पण में देखते हैं अपने आप को, ठीक है, तो उत्तल दर्पण में क्या होता है कि हमें हमेशा हमारी छोटी, हमारी छवि जो है यानी हमारी इमेज जो है वो सामने हमें छोटी दिखाई देती है, तो इसलिए आंसर क्या हो गया, उत्तल दर्पण। उसके बाद है खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेल का क्या होता है? तो खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का ऑक्सीकरण होता है।
उसके बाद है थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक है? तो थायरॉक्सिन आपको पता ही होगा थायराइड ग्लैंड में होता है और थायराइड ग्लैंड में किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। उसके बाद है एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किसके कारण बढ़ता है? तो एक पौधे का, पौधे के तने या जड़ का घेरा जो है वो लेटरल मेरिस्टेम के कारण बढ़ता है। आइए हम नौ अगस्त के एल ई एल पी के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहले सवाल है कि किस, कौन सी गैस बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती है? तो सी ओ यानी कि carbon O, O two, carbon O, carbon O जो है वो गैस जो है वो संयंत्र उत्पन्न, बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती है। उसके बाद है क्लोरीन गैस का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? तो क्लोरीन गैस का उपयोग ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में किया जाता है। उसके बाद यदि क्रिप्टॉन की परमाणु संख्या 36 है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? तो क्रिप्टॉन की परमाणु संख्या 36 है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ आठ अठारह आठ होगा। अब देखते हैं स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? तो स्वाद का पता लगाने वाले अभिग्राहक को रसवेदी अभिग्राहक कहते हैं। इसके बाद है सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट यानी जी ग्रेविटी के मूल्य की खोज किसने की थी? तो ग्रेविटी सभी को पता है, ग्रेविटी की खोज जो है वो सर आइजैक न्यूटन ने करी थी, तो ये हो गया हमारा आंसर। उसके बाद है किस क्रिया में लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जाता है? तो गैल्वनाइजेशन, गैल्वनाइजेशन प्रोसेस जो होती है यानी गैल्वनाइजेशन की जो क्रिया होती है उसमें लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित करते हैं, ठीक है। उसके बाद है ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास कौन सी एनर्जी होती है? तो ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास स्थितिज यानी कि स्टैटिक एनर्जी होती है, पोटेंशियल जिसे हम पोटेंशियल कहते हैं, पोटेंशियल एनर्जी होती है। उसके बाद है जब हम आवधिक तालिका के समूहों में नीचे जाते हैं तो शेल की संख्या क्या में क्या परिवर्तन होता है? तो जब हम आवधिक तालिका के समूह में नीचे जाते हैं तो सेल की संख्या क्या होती है, बढ़ती चली जाती है, क्योंकि एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है। तो जब एटॉमिक नंबर इंक्रीज होगा तो जाहिर सी बात है सेल की जो संख्या है वो बढ़ेगी। उसके बाद दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच लेवल कितने से कम हो जाता है? तो दांतों में सड़न कब शुरू होती है? जब जो मुंह का पीएच लेवल होता है वो 5.5 से कम हो जाता है तब। इसके बाद है एक अल्कोहल का क्वथनांक 78 डिग्री सेल्सियस है, केल्विन तापमान पर तापमान कितना होगा? तो इसके लिए हमें क्या कन्वर्जन आना चाहिए, जो फॉर्मूले होते हैं सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में, फ़ारेनहाइट से डिग्री में करने के लिए। तो इसका आंसर देख लेते हैं हम। तो एक अल्कोहल में क्वथनांक जो 76, 78 डिग्री है उसका केल्विन पैमाने का तापमान क्या होगा? तो तीन सौ इक्यावन केल्विन होगा। उसके बाद है अपने बाएं हाथ में पेन को पकड़कर एक व्यक्ति अपना प्रतिबिंब शीशे में देखता है तो पेन दाएं हाथ में दिखता है, इसका कारण क्या है? इसका कारण है पार्श्व व्युत्क्रमण।
व्युत्क्रमण व्युत्क्रमण। इसके बाद है, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो ओजोन के एक अणु में तीन परमाणु होते हैं। आइए हम नौ अगस्त के N T P L P के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल है कि जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह तो इसमें क्या परिवर्तन होता है, किस दिशा में मुड़ती है? तो इसका आंसर होगा, जब हम प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह अभिलेख से दूर दिशा में मुड़ती है। उसके बाद है, जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा को किसमें किसमें परिवर्तित करती है? तो जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित करती है। इसके बाद है, प्लास्मोडियम किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो प्लास्मोडियम बहुविखंडन यानी कि डिफ्यूजन के द्वारा उत्पन्न होता है। उसके बाद है, खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। उसके बाद है, साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा किस तरह की ऊर्जा का रूप नहीं होती है? तो साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा का रूप नहीं होती है। उसके बाद है, कस्क्यूटा एक किस जीव के रूप में पौधे से पोषण प्राप्त करता है? तो कस्क्यूटा एक परजीवी के रूप में पौधे से पोषण प्राप्त करता है। उसके बाद अंडप यानी कार्पल फूल के किस हिस्से में मौजूद होते हैं? तो अंडप यानी कार्पल फूल के केंद्र में मौजूद होते हैं। इसके बाद है, व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान करने के लिए प्रवृत्त करता है उसे क्या कहते हैं? तो व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान करने के लिए प्रवृत्त करता है उसे जड़त्व कहते हैं। और जड़त्व के लिए भी एक लॉ दिया गया था जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। इसके बाद है प्रोपेन का आणविक सूत्र क्या है? तो प्रोपेन का आणविक सूत्र C H three H eight होता है। उसके बाद है हीलियम को मोड़कर सभी नोबेल गैसों के बाहरी शेल में, हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैसों के बाहरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैसों में के बाहरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाद है फूलों वाले बायोफाइलम ब्रायोफाइलम पौधों में पत्तियों के किस दर्रों में कलियाँ पैदा करती हैं? तो फूलों द्वारा ब्रायोफाइलम पौधों में पत्तियों के मार्जिन के दर्रों में कलियाँ पैदा करती हैं।
आइए अब हम ALP के दस आठ यानी दस अगस्त सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है कि रासायनिक गुणों में से किसने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया? तो रासायनिक गुणों में से मेंडलीफ ने हाइड्रोजन और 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 ऑक्सीजन तत्वों पर द्वारा बनाए गए यौगिक पर ध्यान दिया, ध्यान केंद्रित किया। अगला है, गति का पहला समीकरण किनके बीच संबंध दर्शाता है? तो गति का पहला समीकरण वेग और समय के बीच संबंध दर्शाता है। योजन यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान अपने जीन का कितना परसेंट हिस्सा होता है? तो योग प्रजनन में माता पिता का योगदान अपने जीन का आधा आधा हिस्सा होता है। किस, कौन सा जीव पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है? तो हाइड्रा एक ऐसा जीव है जो पुनर्जन्म और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है। गोलाकार दर्पण की प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को क्या कहते हैं? तो गोलाकार दर्पण की प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को पोल यानी ध्रुव कहते हैं। पुरुष में प्राथमिक योग यौन अंग कौन सा होता है? तो पुरुष में प्राथमिक यौन अंग वृषण होता है। निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो निर्वात में प्रकाश का वेग, निर्वात यानी वैक्यूम, वैक्यूम में प्रकाश का वेग तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड माइनस होता है, वन होता है। अग्र मस्तिष्क मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा है जिस, जिन, जिसमें क्या संग्रह होता है? तो अग्र मस्तिष्क मस्तिष्क मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है। जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? तो जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तब मैग्नीशियम ऑक्साइड यौगिक उत्पन्न होता है। न्यूटन द्वारा गणित की शाखाओं में से किसका आविष्कार किया था? तो न्यूटन द्वारा गणित की शाखाओं में से गणना का आविष्कार किया था। एक मिश्र धातु किसका उदाहरण होती है? तो एक मिश्र धातु ठोस विलयन का उदाहरण होती है। कौन से अपघटन के दौरान अमोनियम नाइट्रेट N2O और हाइड्रोजन यानी वाटर उत्पन्न होता करता है? तो तापीय तापीय अपघटन के दौरान अमोनियम नाइट्रेट N2O और H2O यानी वाटर उत्पन्न करता है। वाहनों की हेडलाइट में प्रयुक्त दर्पण कौन सा होता है? तो वाहनों की हेडलाइट में प्रयुक्त दर्पण अवतल दर्पण होता है। आइए अब हम 10 अगस्त के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, विद्युत आवेश की एसआई यूनिट क्या होती है? तो विद्युत आवेश की एसआई यूनिट कूलम्ब होती है। गति के दूसरे समीकरण द्वारा किसके बीच संबंध को दर्शाया जाता है? तो गति के दूसरे समीकरण द्वारा स्थान यानी प्लेस और समय के बीच संबंध को दर्शाया जाता है। किस धातु को और अधातु दोनों के रूप में कार्य नहीं करता? तो बोरोन एक धातु और अधातु दोनों के कार्यों के रूप में कार्य नहीं करता है।
किसका किसके नियम अनुसार दो बिंदु आवेशों के मध्य आकर्षण या प्रति आकर्षण के बल का परिमाण दो आवेशों की मात्रा के अनुक्रमानुपाती होता है और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो कूलम्ब का नियम अनुसार यह सब होता है। यकृत मनुष्यों में कौन सी ग्रंथि नहीं है? तो यकृत मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक स्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक स्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को विभेदन कहा जाता है। कौन सा ऊतकों में कोशिकाएँ जीवित होती हैं, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं? तो कोलेनचाइमा ऊतकों यानी टिश्यू में कोशिकाएँ जीवित होती हैं और लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं। आर्किमिडीज भौतिकविद ने किसके अस्तित्व की व्याख्या की थी? तो आर्किमिडीज भौतिकविद ने उत्प्लावक बल की अस्तित्व की व्याख्या की थी। वाष्पीकरण एक कैसी घटना है? तो वाष्पीकरण एक सतहीय घटना है। अपच का इलाज करने के लिए किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? तो अपच का इलाज इलाज करने के लिए एंटासिड प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है। गति के अनुरूप वस्तु की कौन सी ऊर्जा की वृद्धि होती है? तो गति के अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है। आइए हम तेरह तारीख के फ़र्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न और गैस कौन सी होगी? तो सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न गैस कार्बन डाइऑक्साइड होगी। इसके बाद है, अमीबा में किस विखंडन का अलैंगिक प्रजनन होता है? तो अमीबा में बाइनरी विखंडन का लैंगिक प्रजनन, अलैंगिक प्रजनन होता है। उसके बाद है, किस प्रक्रिया के दौरान बने उत्पाद ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन में होते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण जिसे हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं, इसके दौरान बने उत्पाद ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन में होते हैं। हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या शून्य यानी ज़ीरो होती है। एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तक सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है, उसे क्या कहा जाता है? तो एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तक सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है, उसे अवतल दर्पण कहा जाता है। उसके बाद है, किसको अंडे के साथ शुक्राणुओं में एक का संलयन के रूप में परिभाषित किया गया है? तो युग्मक युग्मक संलयन को अंडे के साथ शुक्राणु, शुक्राणुओं में एक का संलयन के रूप में परिभाषित किया गया है। उसके बाद है, शुष्क लिटमस पेपर पर शुष्क एचसीएल गैस की क्रिया होने पर नीला या लाल लिटमस पेपर अपना क्या रंग रखता है? तो शुष्क लिटमस पेपर पर शुष्क एचसीएल गैस की क्रिया होने पर नीला या लाल लिटमस पेपर अपना रंग नहीं बदलता। इसके बाद है, किसमें रेडियोधर्मी तत्व नहीं होते हैं? तो टाइटेनियम एक तरह के रेडियोधर्मी तत्व यानी रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किसके आधार पर व्यवस्थित किया गया है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर के इंक्रीमेंट पर के आधार पर व्यवस्थित किया गया है। उसके बाद है, नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित नाइट्रोन न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या सात होती है। उसके बाद विद्युत प्रवाह को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो विद्युत प्रवाह को मापने के लिए एमीटर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आइए अब हम तेरह अगस्त के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, पौधों में किसके हार्मोन, पौधों में किस हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं? तो पौधों में ऑक्सिन, ऑक्सिन नामक हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। इसके बाद है, कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो कवक की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। गुणसूत्र में किस, किस जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उस बिंदु का नाम सेंट्रोमियर होता है। तो गुणसूत्रों में क्रोमेटिड्स, क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर होते संलग्न होते हैं उस बिंदु का नाम सेंट्रोमियर होता है। किस ऊर्जा, किस ऊर्जा गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा का योग नहीं होता? तो यांत्रिक ऊर्जा में गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा का योग नहीं होता है। ध्वनि किस माध्यम से गुजर नहीं सकती? ध्वनि निर्वात यानी वैक्यूम माध्यम से गुजर नहीं सकती। इसके बाद है, कार्बन सी ट्वेल्व के एक मोल में कितने परमाणु होंगे? तो कार्बन सी ट्वेल्व के एक मोल में छः दशमलव जीरो दो गुणा दस की पावर तेईस परमाणु होंगे। ब्लीचिंग पाउडर उपयोग किसको कीटाणुरहित करने के लिए होती किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग पेयजल यानी ड्रिंकिंग वाटर को कीटाणु रहित करने के लिए किया जाता है। उद्योगों में प्रयुक्त शक्ति की इकाई कौन सी होती है? तो उद्योगों में प्रयुक्त शक्ति की इकाई हॉर्स पावर होती है। उसके बाद काम करने की क्षमता को किस, कौन सी ऊर्जा कहा जाता है? तो काम करने की क्षमता को ऊर्जा कहा जाता है। किसी फूल के मादा प्रजनन हिस्से को क्या कहा जाता है? तो किसी फूल के मादा प्रजनन हिस्से को अंडप कहा जाता है। बल के समीकरण में F किसके बराबर होता है? तो बल के समीकरण में F जो है गुणा ए एम ए के बराबर होता है। कार्बन के अपरूतों अपरूपों में से धातु विज्ञान में अपचयन एजेंट के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो कार्बू कार्बन के अपरूपों में से धातु विज्ञान में अपचयन एजेंट के रूप में कोक का उपयोग किया जाता है।
इसके बाद है, कौन सा एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है? तो इथाइन एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। रक्त का कौन सा भोजन CO2 और नाइट्रोजन युक्त कचरे का परिवहन करता है? तो रक्त का प्लाज्मा हिस्सा यानी प्लाज्मा घटक भोजन CO2 और नाइट्रोजन युक्त कचरे का परिवहन करता है। आइए हम चौदह फरवरी के फ़र्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, पानी से भरे एक गिलास में रखा गया नींबू गिलास की बगल से दिखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है, इसका कारण क्या है? तो पानी से भरे एक गिलास से भरे एक गिलास में रखा गया नींबू गिलास की बगल से दिखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है, इसका कारण प्रकाश का अपवर्तन है। किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को किस कौन सी ऊर्जा कहा जाता है? तो किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। आवर्त सारणी आधुनिक आधुनिक आवर्त सारणी में पहला धातु तत्व कौन सा होता है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में पहला धातु तत्व एल आई यानी लिथियम होता है। लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाली लाल भूरे रंग की गैस का नाम क्या होता है? तो लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाली लाल रंग, लाल भूरे रंग की गैस का नाम नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है। इसके बाद भ्रूण को एक विशेष ऊतक की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है, उसे क्या कहा जाता है? तो भ्रूण को एक विशेष ऊतक की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है, उसे गर्भनाल कहा जाता है। तारों में प्लाज्मा बनने का कारण क्या होता है? तो तारों में प्लाज्मा बनने का कारण उच्च यानी कि हाई टेम्परेचर होता है। कौन सा एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग गाड़ियों में दूरी मापने के लिए किया जाता है? तो ओडोमीटर एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग गाड़ियों में दूरी मापने के लिए किया जाता है। कौन सी ग्रंथि मूत्राशय के नीचे मौजूद होती है? तो प्रोस्टेट ग्रंथि मूत्राशय के नीचे मौजूद होती है। ऑक्सीजन की आपूर्ति पर्याप्त होने पर कौन सी लौ उत्पन्न होती है? तो ऑक्सीजन की आपूर्ति पर्याप्त होने पर नीली लौ यानी नीली फ्लेम उत्पन्न होती है। संवेग की इकाई क्या है? तो संवेग की इकाई K G M S power minus one है। कौन सा प्रजनन मुकुलन द्वारा करता है? तो हाइड्रो, हाइड्रा हाइड्रा प्रजनन मुकुलन द्वारा करता है। CO2 में कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो CO2 में कार्बन की प्रतिशत मात्रा सत्ताईस दशमलव तीन होती है। आइए हम चौदह अगस्त के थर्टी थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ के नाम से यानी ड्राई आइस के नाम से जाना जाता है। सूत्री विभाजन के चरण का नाम क्या है जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं? तो सूत्री विभाजन के चरण का नाम मेटाफेज है, जिसके दौरान विभाजित सेल का गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित स्थित होते हैं। अधातु ऑक्साइड आमतौर पर कैसी होती है? तो अधातु ऑक्साइड आमतौर पर अम्लीय होती है। यदि किसी विलयन से नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो इसका पीएच स्तर कितना होने की संभावना है? तो यदि किसी विलयन से नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो इसका पीएच स्तर छः होने की संभावना होती है। किसी तने हुए रबर बैंड में कौन सी ऊर्जा होती है? तो किसी तने हुए रबर बैंड में स्थितिज ऊर्जा होती है। एम्फीबिया पौधों को किस ग्रुप में रखा जाता है? तो एम्फीबिया पौधों को ब्रायोफाइटा ग्रुप में रखा जाता है। यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन क्या होगा? तो यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन स्थान शून्य होगा। कौन सी ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है? तो ऊर्जा को ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। हम जो भोजन ग्रहण करते हैं उससे प्राप्त हुई कुछ ऊर्जा किसमें संग्रहित होती है? तो हम जो भोजन ग्रहण करते हैं उससे प्राप्त ऊर्जा ग्लाइकोजन के संग्रहित संग्रहित होती है। किस का रासायनिक सूत्र C H three H eight होता है? तो प्रोपेन का रासायनिक सूत्र C H three H eight होता है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के गर्म होने पर कौन सी गैस छूटती है? तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के गर्म होने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस छूटती है। वृषणों से किस हार्मोन का स्रावित होता है? तो वृषणों से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्रावित होता है। गतिशील वस्तु की गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी पर निर्भर करती है। तो गतिशील वस्तु की गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी द्रव्यमान और वेग पर निर्भर करती है। आइए हम सत्रह तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, आधुनिक आवर्त सारणी की तीसरी अवधि और आठवें समूह में रखी गई नोबेल गैस क्या है? तो आधुनिक आवर्त सारणी की तीसरी अवधि और आठवें समूह में रखी गई नोबेल गैस को आर्गन कहते हैं। स्थायी ऊतक कौन सा, यानी कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है? तो स्क्लेरेन्काइमा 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 स्थायी ऊतक जो टिश्यू है वो पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है। किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को क्या कहा जाता है? तो किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को टोन कहा जाता है। प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग कौन से होते हैं? तो प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग पुंकेसर और स्त्रीकेसर होते हैं।
एक शुष्क सेल में ऊर्जा किसके रूप में संग्रहित रहती है? तो एक, एक शुष्क सेल में ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित रहती है। एक वाट कितने जूल प्रति सेकंड के बराबर होता है? तो एक वाट एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होता है। तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकृत करने का श्रेय किसको जाता है? तो तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकृत करने का श्रेय दमित्री मेंडलीव को जाता है। आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को किस ओर रखा गया है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को बाईं ओर यानी लेफ्ट साइड रखा गया है। किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह इलेक्ट्रॉनों की गति के द्वारा संभव होता है। गतिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो गतिज ऊर्जा हाफ एम we square के बराबर होती है। किसका एसआई यूनिट न्यूटन होता है? तो भार का एसआई यूनिट न्यूटन होता है। चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर यह दूधिया हो जाता है, ऐसा किसके निर्माण के कारण होता है? तो चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर यह दूधिया निर्माण का हो जाता है, ऐसा कैल्शियम कार्बोनेट निर्माण के कारण होता है। एवं सत्रह तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, किस विटामिन की कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है? तो विटामिन के की कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है। वायु का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक क्या है? तो वायु का निरपेक्ष अपवर्तन सूचकांक one point zero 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 three है। सोडियम से क्लोरीन तक आधात्विक गुण क्या होता है? तो सोडियम से क्लोरीन तक आधात्विक गुण बढ़ता है। एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक नैनोमीटर दस की पावर माइनस नौ मीटर के बराबर होता है। वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? तो वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। ध्वनि किस तरह की क्या है? तो ध्वनि एक यांत्रिक लहर है। यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य क्या होता है? तो यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य शून्य होता है। गतिशील जीवाणु कोशिका को क्या कहा जाता है? तो गतिशील जीवाणु कोशिका को नर युग्मक कहा जाता है। पौधों में बोना, बौनापन किस अम्ल के उपचार द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? तो पौधों में बौनापन जिबरेलिनस अम्ल के उपचार द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्रकृति में कैसा होता है? तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्रकृति में उभयधर्मी होता है। फास्फोरस की परमाणुता क्या होती है? तो फास्फोरस की परमाणुता त्रिपरमाण्विक होती है। अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? तो अंडा अंडाशय से कोख में डिंब वाहिनी के माध्यम से लाया जाता है।
शिराओं में प्रचुर मात्रा में सफ़ेद क्या पाए जाते हैं? तो शिराओं में प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। किसी गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह के व्यास को क्या कहा जाता है? तो किसी गोलाकार दर्पण की सतह के व्यास को छेद कहा जाता है। NaCl एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार से बना होता है। तो NaCl को हिंदी में क्या बोलते हैं? तो NaCl को सादा भाषा में खाने का नमक कहते हैं। आइए हम सत्रह फरवरी के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, एक फूल के प्रजनन का भाग क्या होता है? तो एक फूल के प्रजनन का भाग पुंकेसर और कार्पल्स यानी स्त्री केसर होता है। ये रिपीट क्वेश्चन है, बस कार्पल्स की जगह स्त्री केसर लिख दिया है। बीस परमाणु संख्या वाला एक तत्व है, बीस परमाणु संख्या वाला एक तत्व एक क्या उत्पन्न करता है? तो बीस परमाणु संख्या वाला एक तत्व एक क्षारीय ऑक्साइड उत्पन्न करता है। नाइट्रोजन के एन टू ओ ऑक्साइड को किस रूप में जाना जाता है? तो नाइट्रोजन के एन टू ओ ऑक्साइड को लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है। मानव शरीर का पीएच स्तर किस, कितना कितना होता है? तो मानव शरीर का पीएच स्तर सात से लेकर सात दशमलव आठ के बीच में होता है। विद्युत प्रवाह की अंतर्राष्ट्रीय मानक इकाई क्या है? तो विद्युत प्रवाह की अंतर्राष्ट्रीय मानक इकाई एम्पियर है। न्यूलैंड्स के आवर्ती वर्गीकरण में दसवां तत्व किसके जैसा दिखता है? तो न्यूलैंड्स के आवर्ती वर्गीकरण में दसवां तत्व तीसरे के जैसा दिखता है। प्रकाश की चाल निर्वात, प्रकाश की चाल किसमें सबसे अधिक होती है? तो प्रकाश की चाल निर्वात यानी वैक्यूम में सबसे अधिक होती है। जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरियन का सिद्धांत किसने दिया, किससे संबंधित है? तो जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरियन का सिद्धांत रासायनिक विकास से संबंधित है। प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए क्या आवश्यक है? तो प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने के लिए और उनके विलोपन को रोकने के लिए प्रजनन आवश्यक है। ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिमाण होती है, इसे क्या कहा जाता है? तो ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का निर्माण होती है, इसे प्रतिध्वनि कहा जाता है। प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा प्रदान किया गया था? तो प्रकाश यानी लाइट का क्वांटम सिद्धांत प्लैंक के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन सा है? तो सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ हीरा है। आधुनिक आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा किनके, किसको अलग करती है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा धातुओं और अधातुओं यानी मेटल और नॉन मेटल को अलग करती है। हड्डी मनुष्यों में एक किस तरह का उदाहरण है? तो हड्डी मनुष्यों में एक संयोजी टिश्यू यानी संयोजी ऊतक का उदाहरण है।
आइए हम बीस अगस्त के फ़र्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला, कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके किस धातु को प्राप्त नहीं किया जा सकता? तो कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके सोडियम धातु को प्राप्त नहीं किया जा सकता। जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है तो क्या उत्पाद बनता है? तो जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पाद होता, बनता है। अणु का गठन करने वाले परमाणुओं की संख्या को क्या कहा जाता है? तो अणु का गठन करने वाले परमाणुओं की संख्या को परमाण्विकता कहा, कहते हैं। बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि इसका घनत्व पानी से क्या होता है? तो बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि इसका घनत्व पानी से कम होता है। एम कक्षा यानी शेल में समाहित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो एम कक्षा यानी शेल में समाहित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या 18 है। मानव प्रजनन प्रणाली का गर्भनाल मां के रक्त के किससे प्राप्त करने में मदद करता है? तो मानव प्रजनन प्रणाली का गर्भनाल मां के रक्त के भ्रूण को पोषण, मां के रक्त के भ्रूण को पोषण प्राप्त करने में मदद करता है। जंतुओं का एकाइनोडर्मेटा समूह विशेष रूप से मुक्त रहने से रहने, विशेष मुक्त रूप से रहने वाले क्या हैं? तो जंतुओं का एकाइनोडर्मेटा समूह विशेष रूप से मुक्त रूप से रहने वाले समुद्री जीवों का एक समूह है। पौधों का सार्वभौमिक प्राकृतिक ऑक्सिन क्या है? तो पौधों का सार्वभौमिक प्राकृतिक ऑक्सिन आई ए ए है। एमोनियम क्लोराइड किस, क्या कर सकता है? तो एमोनियम क्लोराइड ऊर्ध्वाधरपादन कर सकता है। बल की परिभाषा को न्यूटन के किस नियम के आधार पर व्याख्यायित किया जा सकता है? तो बल की परिभाषा को न्यूटन के गति का पहला नियम के आधार पर व्याख्यायित किया जा सकता है। किस जान, कौन सा जानवर अपना लिंग बदल सकता है? तो स्नेल जानवर अपना लिंग बदल सकता है। किसमें अधिक विविधता उत्पन्न होती है? तो लैंगिक प्रजनन में अधिक विविधता उत्पन्न होती है। आइए हम 20 अगस्त के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल क्या कहलाता है? तो पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल उत्प्लावक बल कहलाता है। अगर किसी चालक का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो इसका ऊष्मीय प्रवाह कितना हो जाएगा? तो अगर किसी चालक का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो इसका ऊष्मीय प्रवाह आधा हो जाएगा।
पौधों का नर प्रजनन अंग क्या है? तो पौधों का नर प्रजनन अंग पुंकेसर है। अत्यधिक प्रतिरोध वाले चालक को क्या कहा जाता है? तो अत्यधिक प्रतिरोध वाले चालक को प्रतिरोधक कहा जाता है। किसके, किसको निषेचन निषेचन के बिना फलों के विकास के रूप में परिभाषित किया गया है? तो पार्थेनोकार्पी को निषेचन के बिना फलों के विकास के रूप में परिभाषित किया गया है। फास्फोरस के एक परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो फास्फोरस के एक परमाणु में पाँच संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक सांद्र आम्ल को तनु करने के लिए हमें सांद्र आम्ल में क्या मिलाना चाहिए? तो एक सांद्र आम्ल को तनु करने के लिए हमें सांद्र आम्ल में पानी मिलाना चाहिए। कौन सी वह प्रक्रिया है जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं? तो उदासीनीकरण, जिसे हम न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं, यह वह प्रक्रिया है जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं। एक अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर एक वस्तु रखी गई है, इसकी विविध, इसकी प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगी? तो एक अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर एक वस्तु रखी गई है, इसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। रक्त में पाया जाने वाला प्लाज्मा शरीर में किसके प्रवाह के लिए जिम्मेदार होता है? तो रक्त में पाया जाने वाला प्लाज्मा शरीर में ऑक्सीजन परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है। बिजली में प्रतीक आर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो बिजली में प्रतीक आर का प्रयोग प्रतिरोध के लिए किया जाता है। कौन सा एक उभयलिंगी फूल है? तो सरसों एक उभयलिंगी फूल है। आइए हम बीस अगस्त के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है कि किसमें भ्रूण विकसित होता है? तो गर्भाशय में भ्रूण विकसित होता है। पानी के एक मोल में कितने अणु होते हैं? तो पानी के एक मोल में छः दशमलव जीरो दो गुणा दस की पावर तेईस अणु मौजूद होते हैं। कौन सा जानवरों में पाए जाने वाले हार्मोन नहीं है? तो ऑक्सिन एक जानवरों में पाए जाने वाला हार्मोन नहीं है। ऑक्सीजन में कार्बन को जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होते समय दहन होते समय क्या घटित होती है? तो ऑक्सीजन में कार्बन को जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होते समय दहन अभिक्रिया घटित होती है। एक वस्तु पर बल लगने के बावजूद भी किया गया कार्य शून्य होगा यदि उसका विस्थापन क्या होगा? तो एक वस्तु पर बल लगने के बावजूद भी उस पर किया गया कार्य शून्य होगा यदि उसका विस्थापन शून्य होगा, यानी zero displacement is equal to zero work. जंतुओं का सबसे बड़ा समूह कौन सा होता है? जंतुओं का सबसे बड़ा समूह आर्थ्रोपोडा होता है।
लगातार या किसके कारण प्रतिध्वनियों को एक से अधिक बार सुना जा सकता है? तो लगातार या एकाधिक परावर्तन के कारण प्रतिध्वनियों को एक से अधिक बार सुना जा सकता है। मैग्नीशियम रिबन को जलाने से सफ़ेद राख उत्पन्न होती है, जिसे किसके क्या बनाने के लिए पानी में घोला जाता है? तो मैग्नीशियम रिबन को जलाने से सफ़ेद राख उत्पन्न होती है, जिसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाने के लिए पानी में घोला जा सकता है। किसने यह खोजा कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान हैं? तो न्यूलैंड्स ने यह खोजा कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान हैं। अधातुओं में आमतौर पर सबसे बाहरी सतह में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो अधातुओं में आमतौर पर सबसे बाहरी सतह में पाँच, छः, सात या आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। परमाणु की त्रिज्या का प्रयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? तो परमाणु की त्रिज्या का प्रयोग परमाण्विक आकार को मापने के लिए किया जाता है। आइए हम इक्कीस अगस्त के फ़र्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, शक्ति का सूत्र क्या होता है? तो शक्ति का सूत्र कार्य या समय, कार्य बटे समय होता है। कौन से ऊतकों में कोशिकाएँ मृत होती हैं? तो स्क्लेरेन्काइमा स्क्लेरेन्काइमा ऊतकों में कोशिकाएँ मृत होती हैं। वृषण अंडकोश की थैली में किसके बाहर स्थित होती है? तो वृषण अंडकोश की थैली में उदर गुहा उदर गुहा के बाहर स्थित होती है। वनस्पति भागों या बीजों, बीज के बजाय कोशिकाओं के माध्यम से नए पौधों को उगाने क्या कहलाता है? तो वनस्पति भागों या बीज के बजाय कोशिकाओं के माध्यम से नए पौधों को उगाना टिश्यू कल्चर कहलाता है। तार की लंबाई दोगुनी करने पर एमीटर की रीडिंग कितनी होगी? तार की लंबाई दोगुनी करने पर एमीटर की रीडिंग आधी रह जाएगी। स्थिति या आकृति में हुए परिवर्तन के कारण एक वस्तु में निहित ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो स्थिति या आकृति में हुए परिवर्तन के कारण एक वस्तु में निहित ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। किसी जल विद्युत गृह में विद्युत ऊर्जा में परिवहित होने वाली ऊर्जा क्या कहलाती है? तो किसी जल विद्युत गृह में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होने वाली ऊर्जा गतिज ऊर्जा कहलाती है। न्यूलैंड्स ने उस समय तक ज्ञात कितने तत्वों को अपने अष्टक वाली आवर्ती सारणी में व्यवस्थित किया था? तो न्यूलैंड्स ने उस समय तक ज्ञात छप्पन तत्वों को अपने अष्टक वाली आवर्त सारणी में व्यवस्थित किया था।
विस्थापन के परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो विस्थापन के परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं। स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को किसके नाम से जाना जाता है? तो स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा के नाम से जाना जाता है। 12 डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक अवस्था कितनी होगी? तो 12 डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक अवस्था द्रव्य ही होगी। एक तत्व का परमाणु क्रमांक सत्रह है, यह क्या है? तो एक तत्व का परमाणु क्रमांक सत्रह है, यह एक हेलोजन गैस है। कौन सी कि कौन सी विधि जल को पंकिल जल से अलग करेगी? तो निस्पंदन विधि जल को पंकिल जल से अलग करेगी। आइए हम इक्कीस अगस्त के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, असंतृप्त यौगिकों के दहन के दौरान कौन सी लौ देखी जाती है? तो असंतृप्त यौगिकों के दहन के दौरान पीली लौ देखी जाती है। परागकण किसमें पाए जाते हैं? तो परागकण परागकोश में पाए जाते हैं। किसी डैश में यदि किसी खराबी के कारण एक विद्युतीय उपकरण कार्य करना बंद कर दे तो सभी विद्युतीय उपकरण सामान्य रूप से कार्य करते रहेंगे। तो किसमें, यानी किसी समांतर परिपथ में यदि किसी खराबी के कारण एक विद्युतीय उपकरण कार्य करना बंद कर दे तो सभी विद्युतीय उपकरण सामान्य रूप से कार्य करते रहेंगे। जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसकी संभावित स्थितिज ऊर्जा किसमें परिवर्तित हो जाती है? तो जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसकी संभावित स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। एसिटिक एसिड का उपयोग किसको तैयार करने के लिए किया जाता है? तो एसिटिक एसिड का उपयोग सिरका को तैयार करने के लिए किया जाता है। ट्रिप्सिन एंजाइम किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ट्रिप्सिन एंजाइम अग्नाशय के द्वारा स्रावित होता है। तत्वों में एफ यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एटी को सामान्यतः किसके नाम से जाना जाता है? तो तत्वों में फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन को सामान्यतः हेलोजन के नाम से जाना जाता है। किसमें परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक अवस्था रूप से दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है? तो तापमान में। तापमान में परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है। एक खींचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय धनुष की स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है? तो एक खींचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय धनुष की स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में बदल जाती है। मधुमक्खी के द्वारा काटे जाने पर किसमें आपको राहत देने के लिए उपयोग की जाती है? तो मधुमक्खी के द्वारा काटे जाने पर बेकिंग सोडा आपको राहत देने के लिए उपयोग किया जाता है।
आइए हम इक्कीस अगस्त के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है कि कौन किसका रासायनिक सूत्र N A two C O three होता है? तो सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र N A two C O three होता है। कौन सी ऊर्जा गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग के बराबर होती है? तो यांत्रिक ऊर्जा गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग के बराबर होती है। लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तो लोहे को कठोर और कठोर और मजबूत बनाने के लिए उसमें कार्बन मिलाया जाता है। धोवन सोडा में क्रिस्टलीकरण के पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो धोवन सोडा में क्रिस्टलीकरण के पानी की मात्रा बासठ दशमलव नौ होती है। कौन सा ऊतक रक्त वाहिका के व्यास के को बदल देता है? तो मांसपेशी मांसपेशी ऊतक रक्त वाहिका के व्यास को बदल देता है। क्षारीय धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में रखा गया है? क्षारीय धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में पहले समूह में रखा गया है। न्यूलैंड्स की तालिका में सी ओ और एन आई को क्या किसके साथ रखा जाता है? तो न्यूलैंड्स की तालिका में सी ओ और एन आई को हेलोजन के साथ रखा जाता है। राइबोसोम कोशिकांग को कोशिका का क्या कहा जाता है? तो राइबोसोम कोशिकांग को कोशिका का प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। क्या पृथ्वी पर पाए जाने वाले ऑक्सीजन छोड़ने वाले प्रथम प्रकाश संश्लेषक जीव थे? तो साइनोबैक्टीरिया पृथ्वी पर पाए जाने वाले ऑक्सीजन छोड़ने वाले प्रथम प्रकाश संश्लेषक जीव थे। आधुनिक आवर्त सारणी के अठारहवें समूह में किनको रखा गया है? तो आधुनिक आवर्त सारणी के अठारहवें समूह में नोबेल गैसों को रखा गया है। अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली के अनुसार विद्युत धारा की इकाई क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली के अनुसार विद्युत धारा की इकाई एम्पियर है। साइटोकाइनिन किस विभाजन से संबंधित है? तो साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन से संबंधित है। विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित मिश्रित करने पर कौन सी गैस निष्कासित होगी? तो विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करने पर क्लोरीन गैस निष्कासित होगी। आइए हम उनतीस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो सबसे पहला है, ध्वनि की पिच किस पर निर्भर करती है? तो ध्वनि की पिच आवृत्ति पर निर्भर करती है। ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कोशिका द्रव्य में होता है। जब ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कोशिका द्रव्य में होता है। तांबा और जस्ता से बनी मिश्र धातु क्या है? तो तांबा और जस्ता से बनी मिश्र धातु पीतल है।
किसका आणविक सूत्र सी ए टू ब्रैकेट में पी ओ फोर का होल ट्वाइस है? तो कैल्शियम फॉस्फेट। कैल्शियम फॉस्फेट का आणविक सूत्र सी ए टू ब्रैकेट में पी ओ फोर का होल ट्वाइस है। ए जी पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव के संयुक्त होने पर बनने वाली यौगिक क्या है? तो A G C A G positive और सी एल नेगेटिव के संयुक्त होने पर बनने वाली यौगिक सिल्वर क्लोराइड है। एक गोलीय दर्पण के परावर्ती पृष्ठ के मध्य एक बिंदु होता है जिसे क्या कहते हैं? तो एक गोलीय दर्पण के परावर्ती पृष्ठ के मध्य एक बिंदु होता है जिसे ध्रुव कहते हैं। बायोगैस में मीथेन का प्रतिशत कितना परसेंट होता है? तो बायोगैस में मीथेन का प्रतिशत साठ परसेंट होता है। पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान कितना होता है? तो पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। पुष्प पुष्प के मध्य में स्थित अंडप किसका भाग होता है? तो पुष्प के मध्य में स्थित अंडप मादा प्रजनन का भाग होता है। न्यूलैंड्स के अष्टकों के नियम में अंतिम तत्व कौन सा था? तो न्यूलैंड्स के अष्टकों के नियम में अंतिम तत्व थोरियम था। दोनों वस्तुओं के मध्य का बल हमेशा बराबर और विपरीत होता है, यह विचार न्यूटन के गति के किस रूप में दिया गया है? तो दोनों वस्तुओं के मध्य का बल हमेशा बराबर और विपरीत होता है, यह विचार न्यूटन के गति का तीसरे नियम में के रूप में दिया गया है। मस्तिष्क का मज्जा हिस्सा क्या लेने, किसमें को लेने में को नियंत्रित करता है? तो मस्तिष्क का मज्जा हिस्सा सांस लेने को नियंत्रित करता है। हेलोजन में उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? तो हेलोजन में उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व सी एल यानी क्लोरीन है। आइए हम इकतीस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होती है? तो प्रकाश की गति अधिकतम निर्वात यानी वैक्यूम में होती है। कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो सोना एक ऐसी धातु जो मुक्त अवस्था में पाई जाती है। किसमें अंडप का एक हिस्सा है जो पराग के लिए ग्रहणशील संरचना के रूप में कार्य करता है? तो वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र अंडप का एक हिस्सा है जो पराग के लिए ग्रहणशील संरचना के रूप में कार्य करता है। प्राकृतिक गैस का निर्माण मृदा के नीचे जल में जैविक पदार्थों के अपघटन द्वारा होता है। अपघटन का यह कार्य किसके द्वारा होता है? तो प्राकृतिक गैस का निर्माण मृदा के नीचे जल में जैविक पदार्थों के अपघटन द्वारा होता है। अपघटन का यह कार्य अवायवीय बैक्टीरिया द्वारा होता है। किसका शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है? तो हाइड्रा का शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है।
जीवाश्म ईंधन में कौन सा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो जीवाश्म ईंधन में कार्बन और हाइड्रोजन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। किसका सूत्र M G three N two होगा? तो मैग्नीशियम नाइट्राइट नाइट्राइड का सूत्र M G three N two होगा। मानव हृदय के ऊपरी दो कक्षों को क्या कहा जाता है? तो मानव हृदय के ऊपरी दो कक्षों को आलिंद कहा जाता है। जब कोई वस्तु बिना किसी बाधा के गिरती है तो उसके रास्ते के किसी बिंदु पर उसकी स्थितिज ऊर्जा क्या हो रह जाती है? तो जब कोई वस्तु बिना किसी बाधा के गिरती है तो उसके रास्ते के किसी बिंदु पर उसकी स्थितिज ऊर्जा घट जाती है। जिन तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में प्रवेश कर जाते हैं उन्हें किस तत्व के रूप में जाना जाता है? तो जिन तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में प्रवेश कर जाते हैं उन्हें पी ब्लॉक तत्व के रूप में जाना जाता है। मानव में मानव में क्या किसमें लिंग गुणसूत्र के एक युग्म उपस्थित होते हैं? तो मानव की कोशिकाओं में लिंग गुणसूत्र के एक युग्म उपस्थित होते हैं। Z N C L two की आणविक द्रव्यमान इकाई क्या है? तो Z N C L two की आणविक द्रव्यमान इकाई एक सौ सैंतीस यू है। आइए हम इकतीस तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, यदि एक वस्तु का संवेग तीन गुना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा मूल मान का कितना गुना हो जाएगी? तो यदि एक वस्तु का संवेग तीन गुना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा मूल मान का नौ गुना हो जाएगी। मादाओं में अंडाणु उत्पन्न की उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो मादाओं में अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया को अंडजनन कहा जाता है। एक ही अवधि में मौजूद आवधिक तालिका तत्वों में शैलों की संख्या क्या होगी? तो एक ही अवधि में मौजूद आधुनिक आवधिक तालिकाओं तत्वों में शैलों की संख्या समान होगी। ब्राउनियन गति की खोज किसने की थी? तो ब्राउनियन गति की खोज रॉबर्ट ने की थी। जब कई प्रतिरोध समानांतर में जोड़े जाते हैं तो उसका संयुक्त प्रतिरोध उनमें से न्यूनतम प्रतिरोध से कितना होता है? तो जब कई प्रतिरोध समानांतर में जोड़े जाते हैं तो उनका संयुक्त प्रतिरोध उनमें से न्यूनतम प्रतिरोध से कम होता है। असंतुलित रासायनिक समीकरण को क्या कहा जाता है? तो असंतुलित रासायनिक समीकरण को कंकाल रासायनिक समीकरण कहा जाता है। किसी अनुदैर्ध्य तरंग में लगातार दो संपीड़न और दो लगातार विरलीकरण प्रक्रियाओं के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? तो किसी अनुदैर्ध्य तरंग में लगातार दो संपीड़न और दो लगातार विरलीकरण प्रक्रिया के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहा जाता है।
आवेश की एसआई यूनिट इकाई क्या है? तो आवेश की एसआई यूनिट कूलम्ब है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन्स को क्या कहा जाता है? तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन्स को एल्केन कहा जाता है। विटामिन डी की कमी से किस क्या होता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स की बीमारी होती है। किसका सही सूत्र सी ए ब्रैकेट में ओ एच का होल ट्वाइस है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सही सूत्र सी ए ब्रैकेट में ओ एच का होल ट्वाइस है। पाँच से आठ प्रतिशत एसिटिक एसिड को सिर क्या कहा जाता है? तो पाँच से आठ प्रतिशत एसिटिक एसिड को सिरका कहा जाता है। तो दोस्तों ये हमारे हो गए जेई के जो पेपर होते हैं, ठीक है, उसके हमने सभी जी के जी एस के सवाल कर लिए। जेई नहीं, ए एल पी यानी assistant loco pilot. Assistant loco pilot के 2018 में जो पेपर हुए थे उनमें जी एस के तौर पर सिर्फ साइंस आती है, तो ये हमने सारे साइंस के सवाल कर लिए। तो इन्हें आप अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि साइंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है रेलवे में। अगर जॉब चाहिए तो रेलवे में साइंस ही आती है हर पेपर में, हर लेवल पर। और ए एल पी में तो सिर्फ साइंस ही साइंस आई है पूरे पेपरों में। तो ये हमने सारे क्वेश्चन कर लिए हैं। तो जो लोग भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें। Thank you.